नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, आपको स्वस्थ बनाने के विषय में, आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाने के विषय में। अगर आप भी करते हैं ऐसा तो जहर बन जाती है आपकी चाय। दोस्तों, भारत को अंग्रेजों की देन कही जाने वाली चाय जो आजकल रोजमर्रा की जिंदगी से इतनी जुड़ चुकी है कि लोग अब चाय के बिना अपने दिन की शुरुआत की कल्पना भी नहीं कर सकते। लेकिन इस चाय के फायदे भी बहुत हैं, जैसे कि चाय हमारी थकान और हमारे आलस को दूर कर हमें तरोताजा बना देती है। लेकिन उसके लिए हमें कुछ बातों का ध्यान जरूर रखना चाहिए, जैसे कि कुछ लोगों की ये आदत होती है कि वो एक बार में ही बहुत सारी चाय बनाकर रख लेते हैं और पूरा दिन उसे पीते रहते हैं, या फिर काम करने के बाद रिफ्रेश होने के लिए वह बाहर जाकर चाय पीने के लिए चले जाते हैं। लेकिन इस दौरान आपको ये बात याद रखनी होगी कि अगर वो चाय आपके सामने बना रहा है तब तो ठीक है, लेकिन अगर उसने अपने थर्मस से चाय निकाल करके आपको दी है तो आपके लिए बेहतर यही होगा कि वो चाय आप न पिए, क्योंकि आपको नहीं पता कि ये चाय कब की बनी होगी। इस तरह से घर में भी कुछ लोगों की ये आदत होती है कि सुबह ही बहुत सारी चाय बनाकर रख देते हैं और फिर उसी को कई बार गर्म कर करके पीते रहते हैं। लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि बार-बार चाय को गर्म करने से वो अनहेल्दी हो जाती है और चाय को दोबारा गर्म करके पीना बहुत अधिक नुकसानदायक है। चाय की पत्ती को ज्यादा गर्म नहीं करना चाहिए। अगर आप नॉर्मल चाय भी पी रहे हैं तो चाय पकने के बाद उसमें चाय पत्ती डालें और एक बार खोलकर उसे उतार लें। बार-बार चाय की पत्ती को खोलाना सेहत को जहर देने के बराबर होता है, इसलिए ऐसा करने से आपको बचना चाहिए। एक्सपर्ट की माने तो ब्लैक टी पीना कुछ हद तक फायदेमंद होता है, लेकिन जैसे ही दूध में चाय की पत्ती मिलाते हैं, चाय में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट खत्म हो जाते हैं। इससे आपके शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है, एनर्जी नहीं रहती और आप थके थके महसूस करने लगते हैं। इतना ही नहीं बल्कि चाय को दोबारा गर्म करके पीना पेट पर बुरा असर करता है, जिससे आप एसिडिटी के शिकार हो जाते हैं और आपकी आंत कमजोर होने लगती है। इसलिए बहुत जरूरी है कि चाय को बार-बार गर्म करके न पिएं, यही आपके लिए फायदेमंद होगा। तो दोस्तों, यदि आप चाय पीना नहीं छोड़ सकते, वैसे तो आपको व्हाइट टी की जगह ब्लैक टी पीना या ग्रीन टी पीना चाहिए, क्योंकि ओनली व्हाइट टी के नुकसान होते हैं, बाकी चाय के नुकसान नहीं होते। जैसे ब्लैक टी हमारे शरीर के लिए अच्छी होती है, ग्रीन टी हमारे शरीर के लिए अच्छी होती है, लेकिन फिर भी अगर आप व्हाइट टी को नहीं छोड़ सकते तो आप इस बात का ध्यान रखें कि आप चाय को तुरंत बनाकर पिएं, पहले से बनी हुई चाय को गर्म करके ना पिएं, क्योंकि इससे आपकी सेहत के लिए बहुत अधिक नुकसान होता है। तो दोस्तों, यदि आप स्वस्थ रहना चाहते हैं और बहुत सारी बीमारियों से बचे रहना चाहते हैं तो आप चाय को तुरंत बनाकर ही पिएं। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम जबरदस्त टिप्स लेकर आते हैं, जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।